वह सुनता रहा, लेकिन कुछ नहीं बोला, सीता हस्ती रही, वह तैरती रही, मैं कोशिश करता रहा, वह सवाल पूशता रहा, वह चीगती रही, लेकिन उसकी किसी ने मदद नहीं की. तो यह सारे sentences के लिए आपको एक special structure की ज़रूत पढ़ती है, लेकिन वीडियो मा आगे बढ़ने से पहले, अगर आप चैनल के नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे, तो फ्रेंच चलते हैं, फॉर्मेट फोरा सा बदल देंगे, subject plus और यहां पर वर्प की second form यूज करेंगे, तो वर्प की second form के लिए क्या करना, go on को went on कर देंगे, तो subject plus went on plus वर्प की ing form, मतलब gerund form, यह दूसरा structure है, subject plus kept plus वर्प की ing form, gerund form, जैसे आप एक्जांपल देखें, वा सुनता रहा, तो इस went on laughing, मैं कोशिश करता रहा, I went on trying, वा चीकती रहे, लेकिन किसी ने उसकी मदद नहीं की, she went on screaming, but nobody helped her, लेकिन किसी ने उसकी मदद नहीं की, मैं कहता रहा, लेकिन मेरे किसी नहीं सुनी, तो मैं कहता रहा, I went on saying, but nobody listened me, लेकिन किसी ने मुझे नहीं सुना, तो friends, that's all, and thanks for watching my video, have a great day,